नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम इंग्लिश अल्फ़ाबेट के ओ अक्षर से शुरू होता है उन लोगों के जीवन में साल 2022 में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके आने वाले समय के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है, क्योंकि इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। मित्रों, इस वीडियो में आगे मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम ओ अक्षर से शुरू होता है उन लोगों का आने वाला समय यानी कि साल 2022 कैसा बीतेगा। तो सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके सेहत के बारे में, आपके स्वास्थ्य के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में यानी कि साल 2022 में आपके सेहत के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में मानसिक रूप से आप बहुत ज़्यादा मजबूत होंगे, मानसिक रूप से आप बहुत ज़्यादा संतुष्ट रहेंगे, जिसके कारण आप अपने हर काम को बड़े ही रचनात्मक ढंग से पूरा करेंगे, जिसके कारण आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक साल 2022 से पहले किसी भी बड़ी बीमारी के चपेट में नहीं आए थे, तो साल 2022 के शुरुआत में आपको कोई भी बड़ी बीमारी परेशान नहीं करेगी। वैसे छोटी-मोटी बीमारियों के कारण आपको कभी-कभी परेशानी होगी, लेकिन कोई भी बड़ी बीमारी आपको तंग नहीं करेगा।
मित्रों, साल 2022 में ऐसी संभावना है कि आपके पाचन तंत्र में कोई परेशानी होगी, जिसके कारण आपको समस्या का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक साल 2022 से पहले बीमार थे तो साल 2022 में आपको अपने डाइट के ऊपर में बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा। अपने रहन सहन में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं कि साल 2022 में आपका लव लाइफ, आपका दाम्पत्य जीवन कैसा बीतेगा। मित्रों, प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक साल 2022 से पहले सिंगल थे एवं आने वाले समय में यदि आप अपने संबंध की शुरुआत करना चाहते हैं तो आपके प्रेम संबंध की शुरुआत करने में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक साल 2022 से पहले प्रेम संबंध में हैं तो आने वाले समय में आपके रिश्ते में प्यार एवं रोमांस बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, जिसके कारण आप दोनों का प्रेम और ज़्यादा मजबूत और ज़्यादा बेहतर होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक साल 2022 में विवाह करना चाहते हैं तो आपको विवाह का प्रपोजल मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके दाम्पत्य जीवन, आपके वैवाहिक जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। साल 2022 में आपके जीवन साथी का साथ, आपके जीवन साथी का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। लेकिन मित्रों, आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि किसी बाहर वाले व्यक्ति के कारण आप दोनों के संबंध में कुछ परेशानी होगी। किसी बाहर वाले व्यक्ति के कारण आप दोनों के बीच में कुछ नोक झोंक होगा, कुछ बहस होगा, तो ऐसा कुछ करने से आपको बचना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य होगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब।
मित्रों, आने वाले समय में आप अपने काम के सिलसिले में बहुत ज़्यादा बिजी रहेंगे, बहुत ज़्यादा व्यस्त रहेंगे, जिसके कारण अपने घर के लोगों को ज़्यादा समय दे पाने में आप असमर्थ होंगे। मित्रों, साल 2022 में ऐसी संभावना है कि छोटी-मोटी बातों के कारण आपके घर में कलह की स्थिति उत्पन्न होगी। छोटी-मोटी बातों के कारण आपके घर के लोगों के बीच में आपस में संबंध बहुत ज़्यादा कमज़ोर होगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में आपके समाज में, आपके प्रतिष्ठा में, आपके इज्जत में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होगा। लेकिन अप्रैल के महीने के बाद आपके सामाजिक जीवन में कुछ परेशानी होगी। इस महीने के बाद आपके समाज में कुछ लोगों के साथ आपका संबंध बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, साल 2022 में काम के सिलसिले में आपको अपने घर से बाहर आने जाने का मौका बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं कि साल 2022 में आपका शिक्षा, आपका पढ़ाई लिखाई कैसा होगा। मित्रों, शिक्षा के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आप में से जो भी छात्र साल 2022 में अच्छे परिणाम का इंतजार कर रहे थे तो आने वाले समय में आपका इंतजार खत्म होगा। मित्रों, साल 2022 में आपको ऐसी चीज़ों से दूर रहनी चाहिए जिन चीज़ों के पास जाने से आपकी एकाग्रता भंग होती हो, जिन चीज़ों के कारण आपका ध्यान भटक जाता हो। तो मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं कि साल 2022 में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, टोटका बहुत ही ज़्यादा सामान्य है। साल 2022 में आपको अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको साल 2022 में ज़्यादा से ज़्यादा दान करना चाहिए। साल 2022 में आपको गरीबों को भोजन कराना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय यानी कि साल 2022 बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा।
तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें ताकि बाकी लोग भी इस वीडियो को देखें एवं अपने आने वाले समय को बेहतर और शानदार बना सकें। धन्यवाद।